हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह जी हैं बात करने के लिए, उनसे बात करेंगे कि आखिरकार 2022 में किस तरीके के समीकरण बनते हैं और कांग्रेस को मजबूत करने के लिए वो किस तरीके से आगे भी काम करेंगे। सर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई, चकराता में आपने फिर से एक बार नॉमिनेशन किया है, छठी बार। किस तरीके से देखते हैं, क्या चकराता एक बार फिर आप पर भरोसा करेगी?
राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी ने, राहुल गांधी जी ने मुझे चकराता विधानसभा से प्रत्याशी घोषित किया है। मैंने आज नामांकन किया है। मैं राष्ट्रीय नेतृत्व का आभार व्यक्त करता हूं और साथ ही साथ चकराता के लोगों का भी आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने बारंबार कांग्रेस में आस्था व्यक्त की है, कांग्रेस को जिताने का काम किया है। और 2022 की जो चुनौती हमारे सामने है, निश्चित रूप से चकराता के लोग फिर से एक बार कांग्रेस को जिताने का काम करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है, ऐसा मेरा भरोसा है।
आप सर नेता प्रतिपक्ष भी हैं, आप प्रदेश अध्यक्ष भी रहे पूर्व में, आप किस तरीके से देखते हैं 2022 में जनता क्या कांग्रेस को पसंद करेगी पूरे प्रदेश में?
निश्चित रूप से 2022 में Uttarakhand के लोग कांग्रेस में विश्वास व्यक्त करने के लिए 14 फरवरी का इंतज़ार कर रहे हैं।
सर, एक और सवाल है कि पिछले दिनों जिस तरीके से टिकट को लेकर चाहे बीजेपी हो या फिर कांग्रेस, दोनों में ही घमासान रहा, लेकिन एक बड़ा सवाल ये भी है कि आखिरकार ऐसी क्या रणनीति बनती है कि अंतिम समय में बीजेपी के नेताओं को कांग्रेस में लाकर टिकट दे दिया जाता है और जो कांग्रेस के नेता हैं वो बीजेपी से टिकट लेते हैं। क्या लगता है इससे जो लोग हैं उनको, उन पर कोई इफेक्ट पड़ेगा?
देखिए, ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में जब चुनाव होता है तो चुनाव में एक सीट पर कई लोग दावेदार होते हैं, लेकिन टिकट तो एक को ही दिया जाएगा। जिसको टिकट मिलता है वो चुनाव लड़ने का काम करता है, जिसको नहीं मिल पाता है वो कई मर्तबा अपनी नाराज़गी भी व्यक्त करता है और कई मर्तबा है जो है वो नामांकन भर के चुनाव लड़ने का भी काम करता है। तो ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है। जहाँ तक आपने टिकट बदलने का जिक्र किया, मैं कहना चाहता हूँ कि राष्ट्रीय नेतृत्व ने गहन मंथन के बाद, विचार विमर्श के बाद, हमसे संवाद स्थापित करने के बाद जो निर्णय लिया है वो निश्चित रूप से कांग्रेस की मजबूती के लिए और जो चुनाव है, चुनाव में मजबूत प्रत्याशियों को उतारने के लिए लिया गया निर्णय है।
जी सर, एक सवाल ये भी है, किशोर उपाध्याय काफ़ी पुराने आपके नेता थे, काफ़ी करीबी भी माने जाते थे कांग्रेस के सभी बड़े आला नेताओं के, लेकिन लगता है कि कुछ कमियां रही कांग्रेस की कि उनको कांग्रेस को छोड़ के जाना पड़ा या उनकी नाराज़गी बहुत ज़्यादा थी?
देखिए, दल में कोई कमी नहीं होती है। और अगर मैं जिस दल में हूँ उस दल से ये अपेक्षा करूँ कि हर चीज़ मुझे ही मिले तो ये संभव नहीं है। मैं समझता हूँ कि कांग्रेस ने किशोर उपाध्याय जी को विधायक बनाया, विधायक के बाद मंत्री बनाया, उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया। क्यों वो गए, अब इसका जवाब तो किशोर उपाध्याय जी दे पाएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि किशोर उपाध्याय जी ज़्यादा दिनों तक वहाँ पर अपने आप को महफूज नहीं पाएंगे। वो निश्चित रूप से जिस तरीके से हमारे और साथी गए थे और फिर वापस कांग्रेस में आए, वो वहाँ पर घुटन जैसा वातावरण रहता है, आदमी अपनी बात नहीं कह पाता है, आंतरिक लोकतंत्र नाम की कोई चीज़ भाजपा में नहीं है। अब देखिए वो गए हैं तो कुछ सोच समझ के गए होंगे।
सर, एक सवाल ये भी है कि टिकट के बाद आपके कई नेता नाराज़ हो गए, बगावत पार्टी पे कर रहे हैं और निर्दलीय चुनाव लड़ने की बात भी कर रहे हैं। क्या लगता है डैमेज कंट्रोल जल्द नहीं किया गया तो पार्टी को शायद इसका नुकसान हो सकता है?
नहीं देखिए, अब मैंने कहा ना कि टिकट के बहुत लोग दावेदार होते हैं, टिकट एक को मिलना है तो कई बार आदमी अपने गुस्से का इजहार करता करता है। हम उससे संवाद करते हैं, कई लोग मान जाते हैं लेकिन कुछ लोग नहीं मानते हैं। फिर भी उनसे लगातार हमारा संवाद रहेगा, हम कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे कि हम उनको मनाएं। और जब 22 में हमारी सरकार बनेगी तो उन लोगों का हम समायोजन भी करने का काम करेंगे। इसलिए आपके चैनल के माध्यम से भी मैं अपने उन साथियों से आग्रह करना चाहता हूँ जो टिकट ना मिलने से निर्दलीय चुनाव लड़ने का काम कर रहे हैं, वो पार्टी के साथ खड़े होने का काम करें, सोनिया जी और राहुल जी के हाथों को मजबूत करने का काम करें।
सर, एक सवाल और बनता है कि लगातार सब चीज़ें हो गई, लेकिन जो भाजपा का नारा था साठ पार, अब वो नारा उनके जो प्रदेश कार्यालय है वहाँ से भी गायब होता हुआ नजर आ रहा है। पोस्टर पूरी तरीके से बदल दिए हैं, नारा बदल दिया है। लगता है क्या घबरा गई कांग्रेस से?
नहीं, भाजपा का जो चरित्र है वो ऐसा ही है। वो जब जब विधानसभाओं के चुनाव होते हैं तब तब लक्ष्य निर्धारित करते हैं, लेकिन उस लक्ष्य को उन्होंने किसी भी राज्य में अचीव नहीं किया है। और उसके उदाहरण हैं झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटका। उन्होंने लक्ष्य निर्धारित किया लेकिन उस लक्ष्य को पा नहीं पाए। लेकिन उसके बाद धनबल के आधार पर जो है विधायकों की खरीद फरोख्त करके उन्होंने जहाँ भी सरकार बनाई है उसको जो है देश और Uttarakhand के लोग बड़ी नज़दीक से देख रहे हैं।
सर, एक सवाल ये भी है कि यदि आप लोगों की सरकार फिर से आती है तो सबसे मुख्य काम प्राथमिकता से कौन से होंगे प्रदेश के लिए? क्या राजधानी होगी गैरसैंण स्थायी?
देखिए, हमने नारा दिया है चार धाम चार काम।
पहला फोकस हमारा उस पर रहेगा। और जब आप गैरसैंण के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं तो मैं कह सकता हूं कि गैरसैंण जो आज है, जिसको भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया है, ये तभी संभव हो पाया जब कांग्रेस ने वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने का काम किया। Uttarakhand के लोग कांग्रेस में विश्वास व्यक्त करेंगे, कांग्रेस की सरकार बनेगी, हम इस प्रदेश की अस्थायी राजधानी के परिप्रेक्ष्य में निर्णय लेने का काम करेंगे।
धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ प्रीतम सिंह, जिन्होंने बताया कि यदि उनकी सरकार आती है तो प्रदेश में विकास काम करें, विकास कार्य करेंगे और उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं प्रदेश की जनता को मिलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट सागर बिष्ट के साथ Subhash Gaur, news world India, Dehradun.